हम आपको बता दें कि मऊ जनपद के हलधरपुर थाना क्षेत्र के बीबीपुर चट्टी पर है और यहाँ पर एक ऐसी घटना घटी है। जी हाँ, ऐसा ही कुछ यहाँ पे देखने को मिला। फिलहाल ये दुकान थी, अच्छी खासी दुकान थी और ये भैया लोन लेकर ये दुकान भी अच्छा खासा चला रहे थे। इन देख सकते हैं दुकान में इस समय आग लगी है। थोड़ा सा कैमरामैन आगे आ जाइए और ये दिखाइए, ये पूरी तरह से जो दुकान है इस समय जल कर राख हो गई है। आइए थोड़ा सा अंदर आपको एक दृश्य दिखा दे रहे हैं, जाइए, आइए आइए थोड़ा सा इधर आप आ जाइए, क्या आगे आइए, दिखा देते हैं। और देखिए किस तरह से सामान जल कर इस समय पूरा जो है नुकसान हो गया है। और ये रात की ये आग लगी थी और जैसे ही हम लोगों को पता चला हम लोग मौके पर आए और सोचे कि आप लोगों के ज़रा एक तस्वीर दिखा दें कि इसमें कितना नुकसान हुआ होगा। अभी तो जो पीड़ित हैं उनसे बात करने की कोशिश करेंगे, लेकिन जो दुकान में रखे सामान थे पूरी तरह से जल कर राख हो चुके हैं और देख सकते हैं और इस गुमती में आग लगाई। और सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि इसमें ना तो कोई विद्युत से संबंधित ऐसा था कि नहीं रात को लाइट थी, स्पार्किंग हो गया और आग लग गई, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। क्योंकि ऐसा होता तो एक उम्मीद रहती है कि हो सकता है शॉर्ट सर्किट से आग लग जाती है, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसा देखने को नहीं मिला। इसमें जो भी था सिर्फ और सिर्फ ऐसा कोई चीज़ नहीं था जिससे आग लग जाए। फिलहाल आग लगी कैसे, क्या कुछ हुआ था, इस पे पीड़ित हैं भैया और इनकी ये दुकान है। थोड़ा सा आ जाइए इधर और इनसे बात करने की कोशिश करेंगे क्या हुआ तब।
इंदर कुमार यादव।
कौन सा स्थान है?
ये बीबीपुर चट्टी है।
क्या हुआ था भैया?
हम छः पैंतालीस पे यहाँ बातन दुकान बंद करके घर गए।
अच्छा, किस चीज़ की दुकान थी?
घर ये इलेक्ट्रॉनिक और हार्डवेयर और देहात का बातन आइटम सब बातन इसमें रखते थे।
हम्म, तो लाइट मतलब जो विद्युत थी वो कुछ था ऐसा कि
नहीं नहीं यहाँ बातन लाइट कनेक्शन नहीं था, न लाइन वाइन कुछ नहीं थी।
कुछ नहीं? तो क्या हुआ था शाम को?
शाम को छः पैंतालीस पर हम यहाँ से घर गए। घर जाने के बाद बातन जस्ट बातन हम अपना कपड़ा अभी निकाल रहे थे, तभी यहाँ से फ़ोन गया कि आपके दुकान में आग लगी है। तो हमने कहा कि बातन आग कैसे लगेगी जब लाइन है ही नहीं है हमारे दुकान में तो हाँ तो नहीं आग लगी है।
हम्म,
तो हम घर से बातन भागते हुए यहाँ आए, तो यहाँ आने के बाद देखे कि बातन जल रहा है। उसके बाद किसी तरह शटर वटर खोला गया, फिर चौकी पे फ़ोन किया गया, तो चौकी से बातन हम हमारे हल्के के सिपाही बातन और दीवान आए थे यहाँ, हाँ देख कर गए तो हमको बुलाए हैं बातन थाने फिर।
क्या आपको कुछ शक, शक है किसी पे या क्या कुछ?
हाँ बातन कुल मिला के बातन पहले से बातन पुराना विवाद बातन गांव में चल रहा है। अब यहाँ बातन कुल मिला के मान लीजिए कि बातन ये घटना बातन शाम को घटी है छः बातन पैंतालीस पे लमसम, माने हमारे जाने के बाद।
हो सकता है मोमबत्ती जला के रखे हो या कोई ऐसी चीज़।
ना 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 कोई जैसी चीज़ नहीं थी हमारे समय से, कुछ यहाँ है ही नहीं था।
हम्म,
हम और बातन बच्चे दो आदमी रहते थे। हम बातन कुल मिला के दुकान अपने सामने बंद कराए, बंद कराने के बाद बच्चे को लेकर गए यहाँ से।
और ये दुकान कैसे कितनी मेहनत से आप खोले होंगे, क्या कुछ था?
ये दुकान बातन पहले हम बातन दो लाख रुपया घर से पूंजी लगा के खोले थे। उसके बाद बातन मुद्रा लोन लिए एक लाख पंचानवे हज़ार। फिर एक भैंस बेचकर बातन इसमें पैंतालीस हज़ार रुपया डाले थे। लमसम पाँच लाख के आसपास, साढ़े पाँच लाख के बाद हम दुकान में बातन पूंजी हम डाले थे।
कितना नुकसान हुआ होगा?
पूरा टोटल कुछ बचा ही नहीं है।
कितना तो आप बता दीजिए ना।
साढ़े पाँच लाख के करीब।
साढ़े पाँच लाख नुकसान हुआ आग जल।
हम्म हम्म।
तो देख सकते हैं आप, देखकर ये तस्वीरों से अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि ये पूरा इलेक्ट्रिक से जो इलेक्ट्रॉनिक सामान था वही सब भरा था और तमाम इसमें सामान पूरी तरह से भरा हुआ था। लेकिन फिलहाल जिस तरह हार्डवेयर की जितनी दुकान में सामान होता है सब कुछ था, लेकिन इस समय राख हो चुका है। और देख सकते हैं तस्वीरें, कोई ऐसा सामान नहीं है जो बचा हुआ है। तो फिलहाल देख सकते हैं तस्वीरें। अब तो इसमें देखना यह है कि पुलिस प्रशासन कितना तत्परता से काम करती है और किस तरह से जो इसमें भैया बता रहे हैं कि जो कुछ हो सकता है कि आग हो सकता है, कोई लगा भी सकता है। अभी ये तो फिलहाल जांच का विषय है, लेकिन इसमें देखना यही होगा कि कितना जल्द पुलिस इसका पता लगाती है कि आग कैसे लगी। फिलहाल आप लोग बने रहें संघर्ष न्यूज़ लाइव के साथ। मऊ से विवेक चौहान।